हेलो एब्रिमन मेरा नाम उतकर श्यादव है और मैं अलिगर्ड मुसलिम इनुवर्सिटीज में पढ़ता हूँ और अभी मैं यहां से भी आउनर्स पॉलिटिकल साइंस कर रहा हूँ तो बहुत जो लोगों का मेरा हमेश्य से सवाल रहता है कि sports category में admission कैसे लिया जाता है sports category में admission लेने का बहुत ही simple criteria है आप को करना कुछ नहीं होता खाली जब आप registration करें पेपर के लिए नॉर्मल जैसे registration किया जाजा है तो उसरेजस्ट्रेशन के टाइम पर आपको भजिये करना होता है उसमें special category का एक option होता है तो आपको special category के option में sports category होती है उसको select कर लेना होता है उसके बहुत सारी categories होती है debating category होती है sports category होती है और भी categories होती है आपको वहाँ पर select कर लेना होता है उसके बाद आपको जब entrance देने आना होता है, जब entrance आप देखे आज आते हैं, तो एक list निकलती है, sports category के बच्चों की, उसके बाद आपको entrance में कुछ percent score करना होता है, जब आप कुछ percent score करते हैं, मजब EMU की guidelines के हिसाब से, जो sports category में बच्चों को लानी होती है, मेरे खाल से वो 35 और कुछ percent होता है मतलब I guess, मैं यह नहीं कहा रहा na कि 35 और होता है, इसी कुछ होता होगा, तो उतना लेकर आना होता है, उसके बाद आपको trails के लिए बुलाए जाता है, जब आप़ आपा trails के लिए आपको तभी बुलाए जाता है, जब आपको लिए जाते हृएं, मतलब आप कुछ भी जैसे आज के टाइम में बन जाते हैं certificate आप वैसे certificate लेकर आएंगे और दिखाएंगे या जमा करेंगे तो फिर वो valid नहीं होता तो आपको बिल्कुल genuine certificates होने चाहिए आपके पास और दो चीज ट्राइल के दो phases होते हैं पहला दिन क्या होता है कि आपको आपसे आपका fitness कराया जाता है आपसे उसमें walk कराई जाएगी आपको running कराई जाएगी आपसे crunches लगवाए जाएगे आपको ये सारी चीज़े करवाएंगे उसके बाद आपका जो भी आप category के चाहिए आप cricket खेलते हैं आप swimming करते हैं आप wrestling करते हैं आप जो भी game खेलते हैं आपस के degree की और मेरा तो यही कहना है और हाँ एक चीज़ और अगर कोई बच्चा sports में खेल रहा है तो वो बाद में भी खेल सकता है अब इसका ये थोड़ी सी अजीब बात है मतलब कैसे आपने sports के degree में admission लिया या नहीं लिया आप EMU में admission लेने के बाद भी आप जो है cricket खेल सकत बहुत normal criteria होता है thank you